Hello everyone, welcome back to my channel Badhan creations. मेरा नाम मंजू है और आपका मेरे यूट्यूब चैनल में बहुत ही स्वागत है। तो आज की वीडियो बहुत ही ख़ास होने वाली है। तो आज की वीडियो में हम ये sling bag, cross body bag जिसको बोलते हैं, आज वो बनाना सीखेंगे, जिसके लिए मैंने पुराने कपड़े का यूज़ किया है। ये सूट से बचा हुआ कपड़ा था जिसको मैंने यूज़ में लाना चाहा। तो बहुत ही कम कपड़े में मैंने ये सुंदर सा slingbag बनाया है। वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि आपको नई वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। इसमें मैंने ये फ्लावर वेस जो लटकन है वो भी लगाए हुए हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो ये देखिए, सबसे पहले मैंने ये कपड़ा लिया है। ये सूट से बचा हुआ कपड़ा है, कोई भी नया कपड़ा नहीं यूज़ किया है मैंने इसके लिए। तो हमारे पास बहुत से बेस्ट कपड़े बच जाते हैं कटिंग में से, तो हम उनके साथ का मैचिंग का ये slingbag बना सकते हैं बिल्कुल इजीली घर पे ही। तो इसके लिए मैंने एक मेन Fabric लिया है, एक फॉर्म शीट ली है। आप चाहें तो सीमेंट बोरी, राइस बोरी या आटा बोरी कोई भी यूज़ कर सकते हैं। और उसके साथ ली है एक लाइनिंग पीस। उसके बाद हम इसके ऊपर क्विल्टिंग करेंगे। क्विल्टिंग करने से पहले मैं इसकी मेज़रमेंट आपको बता देती हूँ। एटीन बाई एट का मैंने ये पीस लिया है। तो आप अपने कोटिंग छोटा या बड़ा भी ले सकते हैं, बट मैंने अपनी मेज़रमेंट आपके साथ शेयर की है। तो इसके बाद हम क्विल्टिंग करेंगे। तो क्विल्टिंग करने के लिए आप कोई भी पैटर्न बना सकते हैं। मैंने ये सिंपल लाइंस बनाई हैं। तो जल्दी से मैं इनको लाइंस को बना लेती हूँ, उसके बाद आपको दिखाती हूँ। जब तक मैं लाइंस लगा रही हूँ तब तक अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। ये देखिए, उसके बाद मैं एक्स्ट्रा Fabric को इसमें से कट कर दूँगी। ये जो साइड से Fabric थोड़ा थोड़ा ज़्यादा था उसकी मैं कटिंग कर रही हूँ। इक्वल Fabric कर देंगे हम इनको, इक्वल पीस हो गया ये। उसके बाद हम ऊपर वाली साइड से, किसी भी साइड से ले लीजिए, आप दूसरी साइड से भी ले सकते हैं। एक साइड से दो इंच पे मार्किंग करेंगे और इसकी कटिंग कर देंगे। तो ये देखिए मैंने इसकी कटिंग कर दी है। उसके बाद एक ज़िप लेंगे और एक इस ज़िप को इसके बीच में ऐसे अटैच करेंगे। तो ज़िप को उल्टा रखा और Fabric हमारा सीधा है, उसके ऊपर हम इसके ऊपर स्टिचिंग कर देंगे। सबसे इंटरेस्टिंग बात यह है कि मैंने ये ज़िप भी न्यू नहीं ली है, ये भी मेरे पास पुराना बैग था जो बिल्कुल ख़राब हो चुका था, तो मैंने उसमें से ज़िप निकाल ली थी, जिसको मैंने अब इस यूज़ में लाया है। उसके बाद जो सेकंड पीस है उसको हम ऐसे ज़िप के साथ अटैच कर देंगे।
ये देखिए, आप चाहें तो रनर को निकाल के बाद में इंसर्ट कर सकते हैं। मैंने रनर को नहीं निकाला है, रनर को ही आगे पीछे इंसर्ट करते हुए इसके ऊपर स्टिचिंग कर दूंगी। बिल्कुल इजी ट्रिक है गाइस और ये बहुत ही सुंदर सा slingbag बनने वाला है। ये देखिए, उसके बाद हम इसके ऊपर टॉप स्टिच लगाएंगे। तो टॉप स्टिच हम इसलिए लगाते हैं ताकि ज़िप हमारी अच्छे से बैठ जाए और जब हम इसे क्लोज़ और ओपन करें तो जो कपड़ा है वो ज़िप के बीच में ना फंसे। तो ऐसे ही इसके ऊपर टॉप स्टिच लगा दूंगी मैं, इसको हम प्रेस स्टिच भी बोलते हैं। तो ये देखिए, यहाँ से मैंने एक साइड से इसको टॉप स्टिच लगा लिया है। उसके बाद मैं दूसरी साइड पे भी इसके टॉप स्टिच लगा दूंगी। ये देखिए, ये मैंने इसके ऊपर टॉप स्टिच लगा दिया। उसके बाद जो एक्स्ट्रा ज़िप है उसकी हम कटिंग कर देंगे। तो ये देखिए, मैंने ज़िप की कटिंग कर दी है। उसके बाद एक और Fabric लेंगे हम ये पॉकेट बनाने के लिए। तो मैंने नाइन बाई एट इंच का मैंने ये Fabric लिया है। इस Fabric को हम ऊपर वाली साइड से स्टिच करते हुए नीचे वाली साइड्स तक चारों साइड्स पे इसको स्टिच कर देंगे। तो ये देखिए, एक साइड से यहाँ से स्टार्ट किया, उसके बाद जो नीचे वाला पोर्शन है उसको अंदर की तरफ को फोल्ड करते हुए इसके ऊपर स्टिचिंग कर रही हूँ। और यहाँ से हम सिलाई को टर्न करते हुए ऊपर की तरफ को लेके आएंगे और यहाँ से फिर से टर्न कर लेंगे क्योंकि हमें चारों साइड से इसे स्टिच करना है। तो ये देखिए, मैंने इसकी स्टिचिंग कर दी है और हमारी ये एक पॉकेट बन के तैयार हो गई है। उसके बाद साइड से एक्स्ट्रा जो कपड़ा है उसकी भी कटिंग कर देंगे। तो ये देखिए, मैंने इसकी कटिंग कर दी है। अब कटिंग करने के बाद हम एक और ज़िप लेने वाले हैं। ये देखिए, ये ज़िप, इस ज़िप को हम ऊपर वाले पोर्शन पे अटैच करेंगे। तो ये देखिए, सेम वही प्रोसेस रहेगा। ज़िप को उल्टा करके रखेंगे मेन Fabric के ऊपर और यहाँ से इसकी स्टिचिंग करेंगे। रनर को आगे पीछे ले जाते हुए, रनर को बाहर निकाल के आप दोनों साइड्स को अलग-अलग भी सिल सकते हैं, बट मैंने रनर को नहीं निकाला है। उसके बाद हम इसको सीधे वाली साइड को टर्न करते हुए इसके ऊपर टॉप स्टिच लगा देंगे। अगेन इसी प्रोसेस के लिए, क्योंकि जब हम ज़िप को ओपन या क्लोज़ करते हैं तो कई बार धागा फंस जाता है या कपड़ा फंस जाता है, जिसकी वजह से हमारी ज़िप जो है वो ख़राब भी हो सकती है। तो ये देखिए, मैंने ज़िप की एक साइड को प्रेस स्टिच कर दिया है। अब ज़िप का जो दूसरा सिरा है, ये देखिए, इसका जो दूसरा सिरा है वो दूसरे एंड के साथ हम ऐसे अटैच करेंगे। तो ज़िप को सेम वैसे ही उल्टा करके रखेंगे, Fabric सीधा है और इसके ऊपर हम इसकी स्टिचिंग कर रहे हैं। ये देखिए, रनर को आगे कर दिया और इसके ऊपर इसकी स्टिचिंग कर दी। तो ये देखिए मैंने इसके ऊपर स्टिचिंग कर दी है। तो ज़िप हमारी अटैच हो चुकी है और मैंने इसको सीधी वाली साइड को टर्न कर दिया है और एक्स्ट्रा ज़िप की कटिंग कर दी है। उसके बाद हम इस पीस को ऐसे थोड़ा सा सेट करते हुए ऊपर वाली साइड से आधा इंच छोड़ते हुए, ये देखिए ऊपर वाली साइड से आधा इंच छोड़ते हुए इसके ऊपर टॉप स्टिच लगाएंगे, जिससे ऊपर वाली जो ज़िप की ऊपर वाली साइड है वो भी अच्छी तरह से प्रेस्टिज हो जाएगी और इस ये ज़िप Fabric के साथ अच्छी तरह से अटैच हो जाएगी। ये देखिए अटैच कर दिया और एक्स्ट्रा धागों को कट कर दिया। उसके बाद हम इसकी फाइनल सिलाई करेंगे। तो दोनों साइड्स पे स्टिचिंग करेंगे। तो दोनों साइड स्टिचिंग करने से पहले मैं आपको बता दूं कि मैं इसके बीच में दो टैसल्स यूज़ करने वाली हूँ, जिसको लटकन भी बोलते हैं। तो ये लटकन मैंने ऑलरेडी अपनी वीडियो में शेयर किए हुए हैं, अगर आपने उन्हें नहीं देखा है तो मैं उनका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। ये मैंने आपको बनाना बताए थे, तो आज मैं इसमें यूज़ करने वाली हूँ, जिससे हमारे slingbag की जो शो है वो और ज़्यादा बढ़ जाएगी और ये बहुत ही सुंदर लगेगा और ये डेकोरेटिव और लगेगा और थोड़ा डिज़ाइनर भी लगेगा। तो ये देखिए यहाँ से लटकन को अंदर की तरफ को इंसर्ट करते हुए दो से तीन सिलाइयाँ नीचे जहाँ हमने लटकन को अटैच किया है वहाँ लगाएंगे और लटकन को अटैच कर देंगे। ऐसे ही दूसरी साइड से लटकन की जो डोरी है उसको अंदर की तरफ को इंसर्ट करते हुए ऐसे और ऊपर वाली साइड से स्टिचिंग करेंगे और नीचे तक ले जाते हुए दो से तीन सिलाइयाँ लगा के सिक्योर कर देंगे ताकि लटकन बाहर ना निकले। ये देखिए मैंने इसकी स्टिचिंग कर दी है और ये हमारा जो बैग है वो बन के तैयार हो गया है। अब बात आती है इसकी स्ट्रिप की, जो हैंडल होता है या स्ट्रिप होती है उसको बनाना बाकी है अभी। तो ये देखिए मैंने चार इंच चौड़ी, ये देखिए मैं आपको मेज़रमेंट बता दूँ, चार इंच चौड़ी मैंने एक स्ट्रिप ली है इसी के साथ की मैचिंग की। तो इसकी लेंथ मैं आपको बता देती हूँ। तो इसकी लेंथ मैंने ली है फिफ्टी टू, आप फिफ्टी सिक्स तक भी ले सकते हैं, उससे ज़्यादा भी ले सकते हैं अपने अकॉर्डिंग। उसके बाद हम इस स्ट्रिप को इसके साथ अटैच भी करेंगे और इस, इससे इसकी फिनिशिंग भी हो जाएगी। तो ये देखिए बैग को की जो बैक साइड है, बैग की बैक साइड को ऐसे रखेंगे और कपड़े को जो हमने स्ट्रिप ली है उसको अंदर की तरफ को थोड़ा सा फोल्ड करके रखेंगे ताकि जो स्ट्रिप है उसकी फिनिशिंग भी साथ में ही हो जाए। तो ये देखिए थोड़ा सा फोल्ड करते हुए सिलाई को नीचे से सिक्योर करते हुए हम वहीं तक सिलाई करेंगे जहाँ तक बैग की लेंथ ख़त्म होती है। तो ये देखिए यहाँ तक कर दिया। उसके बाद जो स्ट्रिप है उसको हम ऐसे टू फोल्ड में करते हुए थर्ड फोल्ड पे ऐसे स्टिचिंग करेंगे और टॉप स्टिच लगा देंगे।
जिससे हमारी स्ट्रिप भी बन के तैयार हो जाएगी और हमारी जो बैग की फिनिशिंग भी हो जाएगी। तो ये देखिए दोनों काम हो जाएंगे साथ में। तो ये देखिए ऐसे ही सेट करते हुए मैं सारी डोरी को या पाइपिंग को या स्ट्रिप बोल लीजिए, हैंडल बोल लीजिए, जो भी आप बोलना चाहें, इसको फिनिश कर लेंगे। तो इसको मैं वहाँ तक फिनिश करूँगी जहाँ तक थोड़ा सा गैप छोड़ते हुए, जहाँ तक हमने बैग की जो दूसरी जो स्ट्रिप की दूसरी साइड है वो बैग के दूसरे साइड के साथ भी अटैच करनी है। तो जब तक मैं इसे अटैच कर रही हूँ, अगर आप वीडियो पे यहाँ तक पहुँच गए हैं और आपको वीडियो अच्छी लगी है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। मैं reuse आइडियाज़ आपके साथ शेयर करती रहती हूँ। अगर आप चैनल पर नए हैं तो मेरी सारी वीडियोस को देखिएगा। और हाल ही में बैग्स की और भी वीडियोस मैंने आपके साथ शेयर की हुई हैं पुरानी वेस्ट कतरनों से ही, और वेस्ट कतरनों से ही मैंने doormats के आइडियाज़ आपके साथ शेयर किए हुए हैं। तो ये देखिए दूसरी साइड से भी मैं इसे ऐसे ही फिनिश कर दूँगी। Reuse ideas, cutting, stitching, knitting और क्राफ्टिंग की आइडियाज़ आप मेरी चैनल पे देख सकते हैं। तो ये देखिए दूसरी साइड से भी हम ऐसे ही फिनिशिंग करते हुए इसको एंड तक सिल लेंगे। ये देखिए, और साइड से सिलाई को सिक्योर करते हुए और एक्स्ट्रा धागों को कट कर देंगे। तो ये देखिए हमारा कितना ब्यूटीफुल slingbag बन के तैयार हो गया है और बिल्कुल दस मिनट में मैंने इसे बनाया है। तो ऐसे ही आप घर पे पड़े किसी भी कपड़े से अपने लिए सूट के साथ का मैचिंग का slingbag बना सकते हैं। और ये फ्लावर जो लटकन है ये बहुत सुंदर लग रहे हैं, आप खुद ही देख पा रहे होंगे। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर करिएगा और शेयर ज़रूर करिएगा किसी ना किसी के साथ, और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि ये वीडियो आपको कैसी लगी। ये देखिए इसकी फाइनल लुक, ये देखिए कितना सुंदर हमारा slingbag बनके तैयार हो गया है। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर करिएगा, शेयर ज़रूर करिएगा और कमेंट करके ये ज़रूर बताइएगा कि आपको मेरी वीडियोस कैसी लगती हैं। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जल्दी मिलते हैं नए आइडिया के साथ। Thank you.